फ्रेंड्स एंड वेलकम दोस्तों, विशेष ज्ञान के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपके समक्ष मैं फिर से उपस्थित हूँ एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है ये effective handwriting for success series से रिलेटेड है दोस्तों, और इस सीरीज में मैं यही एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि हैंडराइटिंग है, इसका हमारे लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है, और ये क्या बताता है हमारे बारे में, हमारे पर्सनालिटी के बारे में क्या बताता है, हमारे हमारे हेल्थ के बारे में क्या बताता है। पर्सनालिटी जो है हमारी, और जिसको हम समझें तो बोलें कि हम कैसे सोचते हैं, हम कैसे एक्शन लेते हैं, हमारा जो डिफेंस है, हमारा जो फियर है, उसको हम कैसे टैकल करते हैं, हमारा एरिया इम्प्रूवमेंट क्या है, इन सारी चीज़ों को हम इस सीरीज में एक्सप्लेन करेंगे। और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि कैसे हैंडराइटिंग को इम्प्रूव करके, यानी जिसको हम graphothreapy बोलते हैं, उसके माध्यम से हम अपने पर्सनालिटी और अपने हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हैं। उस टॉपिक को भी मैं इस सीरीज में डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है effective handwriting for success से रिलेटेड सीरीज में, उसका कंसेप्ट है कि हैंडराइटिंग के माध्यम से हम कैसे जानेंगे कि कोई भी व्यक्ति कूल, कंपोज और कंट्रोल होकर काम करता है। चाहे जो व्यक्ति कूल होते हैं, कंपोज होते हैं, कंट्रोल होते हैं, वो कैसे लिखते हैं, उनकी handwriting analysis हम करें तो कैसे बोलेंगे कि इनकी हैंडराइटिंग ये बताती है कि ये जो व्यक्ति है जो कूल है, Controlled है, कंपोज है। तो उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे कितना लॉजिकल है। कंट्रोल का मतलब कि अगर कूल है कोई, कंपोज है तो लॉजिकल होगा आदमी, वो क्विक रिस्पॉन्सिव नहीं होगा, वो सोच समझ के चीज़ों पे एक्शन लेगा, डिसीजन लेगा। तो उसको हम हैंडराइटिंग के माध्यम से कैसे जानेंगे, आइए हम उसको डिस्कस करते हैं। पहले अगर हम बात करें slanting in handwriting, slanting handwriting का मतलब क्या है? स्लैंटिंग इन हैंडराइटिंग का मतलब है कि हम जब लिखते हैं वो हमारा जो हैंडराइटिंग है वो स्ट्रेट लिखते हैं, यानी कि परपेंडिकुलर लिखते हैं, या हम झुका के लिखते हैं। और झुका के लिखते हैं जिसको हम स्लैंटिंग बोलते हैं, उसको हम दाएं तरफ अपने राइटिंग में दाएं तरफ घुमाते झुकाते हैं, यानी कि राइट साइड में झुकता है आपका हैंडराइटिंग, या लेफ्ट साइड में झुकता है। इसका अलग अलग सिग्निफिकेंस है। अगर कोई व्यक्ति देखिएगा वो लेफ्ट साइड में झुका के लिखता है, कोई राइट साइड में झुका के लिखता है, कोई स्ट्रेट लिखता है। तो इसी को हम बोलते हैं स्लैंटिंग। जिस जो ये पिक्चर है, यानी कि डायग्राम है, जा आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है, इसमें मैंने तीनों को एक्सप्लेन किया। पहला जो है वो स्लैंट ऑफ हैंडराइटिंग, देखिए रेड एरो है, यानी कि वो क्या है, एकदम परपेंडिकुलर है, सीधा है। वो बताता है कि आदमी ये सीधा परपेंडिकुलर लिखता है। सेकंड में जो ऑरेंज लाइन एरो जो है इंडिकेट करता है कि जो व्यक्ति लिखता है उसकी स्लैंटिंग लेफ्ट साइड में है, वो अपने जो लिखता है वो लेफ्ट साइड में उसकी या आपकी हैंडराइटिंग जो है वो झुकी हुई है। और जो थर्ड है, जो ग्रीन एरो है, ये बताता है कि आपकी हैंडराइटिंग जो है परपेंडिकुलर नहीं है, ये राइट साइड में झुकी हुई है। तो ये है स्लैंटिंग। अब मैं आशा करता हूँ कि आप स्लैंटिंग किसको बोलते हैं हैंडराइटिंग में आप देख सकते हैं। और आप सैंपल को एनालाइज कीजिए, कई हैंडराइटिंग को देखिए और पता कीजिए, आपको खुद दिखेगा कौन व्यक्ति राइट साइड में झुका के लिखता है, कौन लेफ्ट साइड में झुका के लिखता है और कौन सीधा सीधा लिखता है। और उसके पर्सनालिटी को भी एनालाइज कीजिए कि क्या जो व्यक्ति ऐसे लिखता है वो सेम है या अलग है। डेफिनेटली जो ऐसे व्यक्ति लिखते हैं उनकी पर्सनालिटी सेम नहीं होगी, क्योंकि ये रिसर्च बताता है कि दो व्यक्ति का हैंडराइटिंग सेम नहीं है और दो व्यक्ति सेम नहीं है। कहीं ना किसी किसी ना ट्रेट्स के माध्यम से किसी उनके पर्सनालिटी में कुछ ना कुछ डिफरेंस है। तो आइए हम बात करते हैं कि जो व्यक्ति कूल होता है, Controlled होते हैं, लॉजिकल होते हैं, उनकी स्लैंटिंग कैसी होती है। स्लैंटिंग एक ऐसा पहलू है हैंडराइटिंग का, उसके माध्यम से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि व्यक्ति इस तरह का है, लॉजिकल है, Controlled है, कूल है, काम है, मतलब कि आराम से, ज़्यादा चंचल नहीं रहता, ज़्यादा इम्पल्सिव नहीं होता है, वो कैसे लिखता है। तो अगर हम स्लैंटिंग की बात करें तो जो व्यक्ति एकदम सीधा लिखता है उसकी हैंडराइटिंग कंप्लीट जो है एकदम स्ट्रेट है। जैसे मैंने सैंपल भी दिखाया है आपको कि इस तरह की हैंडराइटिंग में क्या है, ये आपकी हैंडराइटिंग स्ट्रेट है। अब क्वेश्चन है कि स्ट्रेट में हम किस लेटर को देखेंगे, तो आपको जो देखना है स्लैंटिंग मेजर करना है, स्लैंटिंग ऑब्जर्व करना है, आपको ऑब्जर्व करके देखना है कि इस हैंडराइटिंग में जो स्लैंटिंग है वो आप middle zone and upper zone वाले जो लेटर हैं उनको देखिए। जैसे डी हो गया, टी हो गया, आपका एल हो गया, ये लेटर आप देखिए कि वो डी टी एल कैसे लिखा हुआ है और उसमें परसेंटेज देखिए। मान लीजिए आप एक डी और टी को मत देखिए, कम से कम दस लेटर कंसीडर कीजिए और उनको देखिए कि क्या दसों लेटर में से मैक्सिमम जो चांसेज है किधर है, स्ट्रेट है, राइट साइड है या लेफ्ट साइड है, किस तरह झुका हुआ है। तो जो व्यक्ति स्ट्रेट लिखता है, यानी कि उसका डी टी एल बी ये सब क्या है, एकदम स्ट्रेट है, उसकी स्ट्रेट हैंड राइटिंग है, वो व्यक्ति Controlled होगा, वो व्यक्ति लॉजिकल होगा, लॉजिकल उसके एक्सप्रेशंस होंगे, वो व्यक्ति क्या होगा, इमोशंस को होल्ड करता होगा और वो क्या होगा, हमेशा किसी भी सिचुएशन में घबराएगा नहीं, बहुत काम रहेगा। तो ये क्या बताता है, ये स्ट्रेट राइटिंग जो लिखते हैं उनके बारे में ये उनकी पर्सनालिटी है कि जो भी व्यक्ति स्ट्रेट लिखता है वो इन जो फीचर्स है, control, logical expression, hold emotion, remain calm in emergency, ये उस चीज़ें उनमें पाई जाती हैं। तो मैं बोल सकता हूँ कि हैंडराइटिंग के माध्यम से हम पता कर सकते हैं किसी व्यक्ति का ये व्यक्ति कूल, कम Controlled है, कंपोज्ड है, कूल रहता है, ज़्यादा घबराता नहीं है और इमोशन को होल्ड करता है। उसके जो एक्सप्रेशंस होते हैं, जवाब होते हैं, लॉजिकल होते हैं, लॉजिक पे बेस्ड होते हैं। तो ये है कि हम स्लैंटिंग यानी कि झुकाव जिसको बोलते हैं हैंडराइटिंग है, उसके माध्यम से हम व्यक्ति को पता कर सकते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि जो मैं टॉपिक में जो एक्सप्लेन किया आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों मैं फिर से बोलता हूँ, हर भी सीरीज के वीडियो में बोलता हूँ कि Handwriting Analysis क्या है, इजीएस्ट वे है टू अंडरस्टैंड योरसेल्फ या अदर्स। किसी को आपको समझना है तो उसके हैंडराइटिंग के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें उनके बारे में पता की जा सकती है। और आप भी इंटरेस्टेड है, चाहते हैं कि आप अपने बारे में स्वॉट एनालिसिस, अपने पर्सनालिटी के बारे में, अपने हेल्थ के बारे में, आपकी जो क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या बुराइयाँ हैं, क्या चीज़ है जिसमें अच्छे से आप एक्सेल कर सकते हैं, उनको जानना है तो आप अपना एक हैंडराइटिंग सैंपल तैयार कीजिए, प्लेन पेपर पे लिखिए एक पैराग्राफ नॉर्मल जैसे आप लिखते हैं, और मुझे इस ईमेल आईडी पर मेल कीजिए। फिर हम फर्दर कम्युनिकेट करेंगे कि हमें आप कैसे, हमसे आप इंटरेक्ट करना चाहते हैं, क्या जानना चाहते हैं, उसके बाद हम आपसे कम्युनिकेट करेंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये जो वीडियो है, ये Handwriting Analysis वाली वीडियो आपको कहीं ना कहीं आपके लाइफ में एड ऑन करेगी, तो इसको लाइक शेयर जरूर कीजिए। अब बात करते हैं, हम कंक्लूड करते हैं इस वीडियो में, तो मैंने यही बताया कि जो स्लैंटिंग है, जो झुकाव है, उसके माध्यम से बहुत चीज़ों को पता लगाया जा सकता है। और जो व्यक्ति स्ट्रेट लिखते हैं, सीधे सीधे लिखते हैं ना, उनकी राइटिंग किसी एक साइड में झुकती नहीं है, स्लैंटिंग लेफ्ट राइट कहीं नहीं, तो बस सीधे लिखते हैं, परपेंडिकुलर राइटिंग होती है। उनके बारे में ये बोला जाता है कि वो लॉजिकल होते हैं, वो Controlled होते हैं, वो काम रहते हैं, बुरे सिचुएशन में भी घबराते नहीं हैं, और उनका डिसीजन जो होता है लॉजिकल होता है, सोच समझ के लिखते हैं। तो ये रहा हमारा इस टॉपिक का वीडियो जिसमें मैंने इन चीज़ों को एक्सप्लेन कर दिया। अब आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, और आपके कुछ पॉइंट है तो उनको भी एक्सप्लेन कीजिए। फिर मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने गोल के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए। थैंक यू दोस्तों।